नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं suresh shrimali. Awakening Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक चिड़िया जो कि गर्भवती थी, कुछ ही दिनों में उसे बच्चे देने थे, लेकिन वो जहां पर रह रही थी वहां पर घना पेड़ नहीं था। उसे एक मजबूत और घने पेड़ की जरूरत थी, इसलिए वो नदी के उस पार चली गई। जाने पर उसे नदी के किनारे पर दो अच्छे पेड़ दिखे और उस पेड़ पर जाने से पहले उसने एक पेड़ से कहा, क्या मैं आपके टहनियों पर अपना आशियाना बना सकती हूँ, अपना घोंसला बना सकती हूँ? तो एक पेड़ ने मना कर दिया कि नहीं, यह नहीं बना सकती। वो बड़ी नाराज हुई कि इतना घमंडी पेड़ है। दूसरे पेड़ से पूछा, उसने कहा कि हाँ, तुम यहां पर अपना आशियाना बना सकती हो। वो पेड़ थोड़ा दूरी पर था। कुछ दिनों की बात है, बहुत तेज पानी का बहाव आया और जिस पेड़ ने मना किया था वो बह चला गया और जड़ समेत उखड़कर चला गया। उसके बाद उस चिड़िया ने उस पेड़ से कहा कि भाई देखो, इसने मुझे मना किया था और करनी का फल भोगना पड़ता है इंसान को, और चाहे जीव हो या प्राणी हो, उसे अपने कर्मों के फल तो भोगने ही पड़ते हैं। इसने मुझे मना किया और ये पेड़ उखड़ कर चला गया। जिस पेड़ पर उसने आशियाना बनाया था, उसने कहा कि बहन तुम गलत हो, क्योंकि उस पेड़ को पता था कि उसकी जड़ें बड़ी कमजोर है, कभी भी वो यहां से उखड़ कर जा सकता है, इसलिए उसने तुम्हें मना किया ताकि तुम्हारे आने वाली संतान, बच्चे सब सुरक्षित रह सकें। इसलिए आप और हम प्रिय साथियों, कई बार किसी व्यक्ति विशेष के लिए कुछ धारणा बना लेते हैं कि हाँ ये गलत होगा। किसी की बात सुनकर हम किसी के बारे में यह धारणा बना लेते हैं कि हाँ इसके साथ गलत हुआ तो हमारे साथ भी गलत होगा। इसलिए जब तक आप पूर्ण रूप से अपना एटीट्यूड को पॉजिटिव नहीं करते हो, आपको जिंदगी में ऐसी निराशा वाली बातें हमेशा दिमाग में सूझती रहेगी। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।